आम तोर पर खर्पतवार के तोर पर उगने वाला मकोई का पौधाज से रसभरी के नाम से भी जाना जाता है। ये जंगली फल जो स्वादिष्ट होने के साथ साथ और सधीय उणों से भी भरपूर होता है। पहले तो मकोई को खर्पतवार के तोर फर ही देखा जाता था लेकिन अब किसान इसकी फोसल भी उगाते हैं। और किसानों को मकोई की खेती से अच्छी कमाई होती है। मकोई का श्राद आमले की तरह दिखा और खटा मीठा होता है। इसके अंदर के बीज टमाटर के बीज की तरह होते हैं। इसका श्राद खटे फल के अलावा कुछ अनानास और चैरी के जैसा होता है। मकोई सरीर के लिए बेहद ही लावकारी होता है। इसमें पाए जाने वाले विटामिन और मेनल्स मदुमे की बीमारी से निजात दिलाते हैं। इसके अलावा ये मोटापे को रोखने के साथ साथ तिल की बीमारियों को भी दूर रखने में बेहद कारगर है। क्रैसी विग्यान के इंदर नियामतपूर में तैनात ग्रह विग्यान के एक्सपर्ट डॉक्टर विद्य गुद्दा ने बताया कि मकोई में विटामिन सी, हॉलिक एसिड, कैलसियम, फासफोरस, आइरन और विटामिन ए सही तकईब होशकता तो पाए जाते हैं। इसमें पाए जाने वाला करोटिन एंटी आक्सिडेंट के तोर पर काम करता है। मकोई हाई बलड प्रेशर और ह्रदय रोग के लिए कारगर दवा है। इतना ही नहीं इसमें पाए जाने वाले फाइबर की वज़े से ये पेट के लिए बेहत फाइदे मंद होता है। साह यहां पूर से लोकल 18 के लिए सिमरंजे सिंग की रबाट। करने में मदद करता है। साथ ही इसमें फाइबर बहुत अच्छी मातरा में होता है। जिसकी वज़ा से ये हमारे पेट के स्वास्त के लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मंद होता है। फिर्दै रोग के लिए भी ये बहुत अधिक फाइदे मंद होता है रसभरी के फलों के साथ साथ इसकी पत्तियां भी हमारे सिहत के लिए बहुत जादा फाइदे मंद होती है यदि पत्तियों का अर्क इस्तेमाल किया जाए तो ये हमारे पेट के लिए बहुत जादा पेट के स्वास्त के लिए बहुत ज्यादा फाइदे मन्द होता है। रस्भरी के फलों को हमें नियमीत रूप से खाना चाहिए यह हमारे लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मंद होता है चुंकि इसमें फाइबर बहुत होता है इसलिए यह पेट के स्वास्त के लिए अच्छा होता ही है साथ हिर्दै रोग उच्छ रक्त चाप कोलेस्टरॉल व करना चाहिए और खेतों में यह जंगली तोर पर उगा हुआ होता है जिसकी पत्तियों का हम अर्क बना करके अपने पेट के स्वास्त के लिए उप्योग में ला सकते हैं